मस्रो वोऊ और आप लोग भी लेकिन मैं इस मस्रोपरत चेबावचूद इंके वीडियोको म्स नहीं कर सकती आप लोग के लिए वीडियोज अप्लोड होंगी और बल्के आपंने दीखकना होगा कि एक के दिनों में जो वीडियोज अप्लोडो हो रही हैं वो emergency instant result के लिए आप लोग के साथ शेयर हो रहे हैं कहुं सारे request थी boys के भी पिछली प्लीट वीडियो देखे कि हमारे लिए भी कोई वीडियो बनाएं तो लेजिए वीडियो उमने बना लिए सबसे पहले जल्दी से तरीका बताते हैं मेरे पास यह है मेता एक टीस्पून आप बेसल ले सकते हैं आटा ले सकते हैं आप खुछ दूद ले सकते हैं और चावल काटा भी ले सकते हैं इसके बाद मेरे पास मीठा सोडा है बेकिंग सोडा इसको मैं आदा टीस्पून लूँगी चेहरे के लिए आदा टीस्पून आपने इस्तमाल करना है बॉइज और गर्स दोने और हातों के लिए आप भी इतना ही इस्तमाल करें और अगर बॉइज इस्तमाल करें तो भी आप इतना ही इस्तमाल करें चेहरे के लिए आदा टीस्पून ही आप दोने इस्तमाल करेंगे, वायज यद दो इस्तमाल करेंगे, इस चीच से आपके बाल गोल्डन ही होगे, रिजल्ट भी मिलेगा, इसके बाद मेरे रेपास लीमू है, इसको दोई समय काट लेजए और आदे लीमू का रास इसमें शा आदे के लिए आचे मेरेज़ने रेसलिट में, इस से तहले इसको इसकी स्कामाल कर लेजाए, एक से दोफ़र इस्तमाल कर ले, मैं अरकाल एग मेरें-वाज फ़ू दिन रहते हैं, तो आप पांशे दिन में इससी दो बार इस्तमाल कर ली जे ये, यकीं कीजें के दूसरी आप देखके हरान रह जाएंगे कि आपने इस तक इसको इस्तमाल क्यों नहीं किया, क्योंकि ये तेज ना होते हुए भी तेज हैं, यानि के केमिकल्स पर नहीं हैं, चीज़ें भी सारी नेचरल हैं, लेकिन आपको रिजर्ट इसका अच्छा मिलेगा, एक दो चीज़ा हमने कि या वो आप स्किप कर सकते हैं, गुलाब का अरक है मेरे पास रोज वाटर के इसमें मैं एक टीसपून शामिल करूँगी, तमाम वीडियो को पुरी तवच्छो से सुनिएगा, इसमें मैं सभी कुछ बता दूंगी, जो आप छोड सकते हैं, जो नहीं छोड सकते हैं, एक बेकिंग सोडा इसमाल किया था, इसके जगा पर ब्लीच का पॉडर भी इसमाल कर सकते हैं, बट यह इसलिए वनाई है, क्योंकि यह बॉइस के लिए, बॉइस के बास जो है, वो गॉल्डन या लाइट नहीं हो, लेकिन उनको रिजर्ट पूरी मिल जए, अप यह मेरे पास sensitive skin पर आप इसको इस्तमाल मत कीजिए, मत कीजिए और मत कीजिए, और चेहरे पर आपने hydrogen का इस्तमाल नहीं करना भले वो girls हैं या boys है, चेक हो गया, आपने चेहरे पर इस्तमाल करना है, तो इसमें सिरफ मीठा सोडा यानि baking सोडा ही इस्तमाल करना है, हाथों पर भी ऐसे इ तो इसमे आप हाइट्रोजन मिला सकते हैं, यह असूल वायजन गर्स दोनों के लिए है, ठीक हो गया, उसके बाद मेरे पस यह शहद है, मेरे पस पिल्कुल प्योर है, आपके पास प्योर है, तो वैलन गूट नहीं है, तो परिशान नहीं होना, जून साब के पास है, उसको आदे टीस्पूर इसमें शहद की मिलाएंगी, उसके लाबा इस रामिटी को भी मैं छोटी उमर्ट की लड़के और लड़के उस्तमाल करने के अड़ाइस नहीं करूंगी, इस वो आप सोला साल से लेके 20-25 साल तक इस्तमाल कर सकते हैं, 30 साल वाले भी इस्तमाल कर सकते हैं कि बाद फोटी उमर्ट की हो रही है, इस वो 17 साल से लीची को भी इस्तमाल मत कर सकते हैं, तमाम चीजों को मैंने स्टैप पर स्टैप मिक्स किया है, इससे मिक्सिंग अच्छी होती है, और रिजल्ट पी अच्छाता है, आप तो शाहिए इस बाद दो गौर नहीं करते हैं अब आप आप सके नारियल का तेर हैं, सबसे लास्ट में, आठ दस गत्रे ले ले लीजिए या आदा टी स्पून ले ले लीजिए, यह वाइट टी के लिए बहुत सब्रदस्ट चीज़ हैं, यह भी हम स्टम मिलाने के, अगर आप नहीं मिलाना चाहते हैं, कोई मस्टा नह नहीं भी मिलाना चाहते हैं, परिशान नहीं हो, आप छोड़ दीजिए, लेकिन इसके मिलाने से यह होगा, कि आपकी स्किन सॉप्ट भी रहेगी, लेजिए आपके प्रीच क्यार होगी, इसको हमने करना है सब्सक्री अपलाई, क्योंकि इसमें मैंने हाइड और इस्तमाल क कोई नहीं है, लेकिन मैंने चाहते हैं, कि आप लोग की अपनी स्किन का हिसाब है, तो किसी किसम की को परिशान नहीं हो, सिंप्ली इसको अपलाई किजिए, चेहरे पार हाइडरोजन इस्तमाल नहीं करना, बाकि सारा तरीका यही है, अपलाई करने के बाद आप इसको उससे हाथ पर भी अपलाई कर लूँगी, एक पर मैंने कर लिया और दूसरी पर भी कर लूँगी, क्योंकि यह दाने वाली है, तो जार शिपा तक मैं प्लाई कर लूँगी, तो कोई टैंशनमाली बात नहीं है, वैसे तो मैंने करती, तो चलेंजिए दूसरी आप पर भी करेंगे और इसके कुछ कोने के इंतजार करेंगे जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये बिल्कुल 15-20 मिनिट के बार ड्राइ हो चुका है अब हमने क्या करना है जिस लिमो में से हमने लिमो का रस निकाल लिया था उसके चीटा हमारे पस पड़ा होगा चीट हो गया इसकी मदद स आपने स्क्रेविंग करने आपको रिजर्ट यहीं पर नजर आगया होगा बहुत अच्छी तरह से आपने स्क्रेविंग करने है जारा जान लगां के तो मिनट लागने करिए घड़ी के सुझियों के मताबक 2-3 मिनट हल के हाथ से स्क्रेविंग करिए अगर नकल्स पर, लिए मुद चिरिकों से इसका स्क्रॉट कीजिए ठीक हो गया एक से दो मिनट आपने अची तरह से स्क्रॉटिंग करने हैं जब तक मैं मैं करना हूँ कि नई ट्रैंड से में रिक्वेस्ट करती हैं कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज प्लीज अपनी प्लीज अपनी तमाम फ्रैंड के साथ इसे लाजमी शेयर करें क्योंकि instant results के लिए remedies जो हैं वो slow दरा होती हैं, बटके इसका results पूरी आपको नजर आएगा तो इसको लाजमी आपको share करना शाहिए ताकि एपर जो है वो, जो लोग पालर नहीं जा सकते या पूर नहीं करते को इस natural remedies से पूरी results देसके और पिर्नी डिजर्ड के लिए एक से पहले दू पर इसको तोरा लीजिए दो से तीन बिर्ट के वक्ते से तो कोई टेंशन की बात mí ने है सेंसिटिव स्कीन जाले इसको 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 इस्तमाल ना करें अगर करना भी चाहते हैं तो इसमें से मीठा सोड़े की मिक्तार का हम लेती है अपनी स्कील्टी साब से अर्मुस्त तमाम बाते मैंने क्लियर करती है और मेरा स्क्रपिंग भी कम्प्लीट हो चुक है अब हम इसको वाश कर देते हैं जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैं अपने हैंड वाश कट के आ चुकी हूँ और लास्ट पे जो रेगुलर देख आपने लेना है अब यहां भी आप लोग को पताते चलिए अगर नहीं है तो बाबा परिशान नहीं हो ना को भी वाइटनिंग लोशन घर पे पड़ा है ना उसके साथ आप 2-3 मिनट हाथों कीची सारह से मसाज करें अब अगर आपके पास सॉंट प्रैज का सुटिंग लोशन होगा तो इसके अप्लाइट करते हैं आप रिजर्ट देखिए लिए इसको बैट हाथों पे करना तोड़े हाथ गीले हो ना आपके तक तोड़ा सा इसको लीचे और 2-3 मिनट आप अच्छी तरह से इसका मसाज करें अलके हाथ से मसाज करते हैं आपको गुएट मिन्म नजर आना शुऑ हो जाएगी आप लीच वगएरा होसे नियां पा टर्फे कर डेति हैं। ऐसको इसके इसका स्कमाल किया करये अच्छे वीडियो में क्या हुआ था जब हम वीडियो का सेकंड पार्ट बनाने लगे जब हैंड बॉश करके आई हूँ तो इसमें यू आओ के कैम पैप्छोने की वज़ा से हमारा जोब रिजर्ट चेंज हो गया अब यहां पर हंसी वाली बात मुझे यह है कि मैंने कॉमेंट्स को देखा तो मैं बहुत परिशान हुई कि सबने यह लिखा कि आपने चेंज कर दिया अफ़ाट चेंज कर गया यह हो गया इसपे हम बाद में बात करते हैं पहले आप यह देख दीजिए कि रिजर्ट आपके सामने हैं आपके सब्सक्राइब के एक दफ़ा पंद्रह भी स्वेट किस मेहनत से मुझे कितना अच्छा रिजर्ट मिल है कि लिख में अगर आप इससे दो बार इस्तमाल करेंगे तो रिजाल करें आपका रिजर्ट क करुछ नजर आ रहे हैं और मेरा ख्याल है कि कली आपको क्रीयर नजर आ रहा हैं और आपको यह वीडियो इचिछी लेकी होगी तो इसको प्लीज अभी अपने अपने प्रस दे साथ शियर्ट कर विडियो आ Kenya अब चलते हैं अब आज के लेसन की तरफ और उसके साथ बात चलेंगे हम अपने मेसेज की तरफ सब्सक्राइब लेसन में आपको यह कहना चाहेंगे कि हर तारीक रात के बाद सुबह नमदार होना ही है यह हम सब जानते हैं इसलिए हमेशा पूर उमीद रहो हम सब जानते हैं कि रात हुए इसके बाद सबेरा लाजमी होगा इतनी मैना से वीडियो बनाई है एक लाइक तो बनता है ना और दूसरा यह कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दुबारा कैसे ढूड़ेंगे तो इसका हल यह है कि आप हमारे सेनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और इस बैल के आइकन को क्लिक कर लिजिए इस तरह हमारे आने वाली तमान वीडियो आप तक पहस अज़िए